नमो नारायण नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, चिंता वो ब्याज है जिसे हम पूरी जिंदगी चुकाते रहते हैं और जिनका मूल हमने कभी लिया ही नहीं है। इस चिंता से बचिए साथियों। चिंता और चिता में ज्यादा फर्क नहीं होता है और चिता से ज्यादा बुरी चिंता है। और चिंता करनी है तो हरि नाम की करिए, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, शत्रु राशि कर्क में शुक्रदेव का संचरण हो रहा है 7 जुलाई 2024 को। 7 जुलाई 2024 को प्रातः चार बजकर इकतीस मिनट पर बृहस्पति देव के नक्षत्र पुनर्वसु नक्षत्र चौथे चरण में कर्क राशि में शुक्रदेव संचरण करेंगे। अब बृहस्पति से भी शत्रुता है और कर्क राशि को भी शुक्रदेव से शत्रुता है। 9 जुलाई को शुक्रदेव शनिदेव के नक्षत्र पुष्य नक्षत्र के प्रथम चरण में प्रवेश करेंगे और 20 जुलाई को शुक्रदेव बुधदेव के अश्लेषा नक्षत्र के प्रथम चरण में प्रवेश करेंगे। कर्क राशि में शुक्रदेव 31 जुलाई 2024 तक रहेंगे। ये जो 24 दिन का सफर है, क्योंकि शुक्रदेव और चंद्रदेव में मित्रता नहीं है। विश्व और राष्ट्र को रहना होगा 24 दिन मायावी दुनिया से सावधान। अनैतिकता, विलासिता और स्वार्थ की भावना और वर्चस्व की लड़ाई में बढ़ोतरी होगी। नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से 8 राशियों को रहना होगा सावधान। लापरवाही परेशानी और तकलीफ देगी साथी, क्योंकि नैसर्गिक शुभ ग्रह जब प्रतिकूल अवस्था में संचरण करे तो सुख में कमी आती है। लापरवाही मत करिएगा। जिस तरह के ग्रह योगा योग इस समय है, क्योंकि राहुदेव भी शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे। संपूर्ण ग्रह योगायोगों को देखें, वृषभ राशि में बृहस्पति देव का संचरण है। मैंने पहले भी निवेदन किया था और यह भी मैंने जानकारी दी थी कि पक्ष 13 दिन का ही था, तो 3-4 घटनाओं के हिसाब से जल को लेकर, भूस्खलन को लेकर, भूकंप को लेकर, राजनीतिक जोड़-तोड़ को लेकर, प्राकृतिक आपदाओं को लेकर हमें विशेष सावधान रहना होगा। परेशानी है, लगातार 24 दिन हमें विशेष सावधानी बरतनी होगी। शुक्रदेव के राशि परिवर्तन का 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये जनरल प्रोडिक्शन अपने अनुभव के आधार पर मैं आपके सामने रख रहा हूं। आप जानना चाहते कि आने वाला समय आपके लिए कैसा रहेगा तो नीचे नंबर है, उन नंबर पर संपर्क करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। अब 12 राशियों में सबसे पहले मेष राशि वालों के लिए ये 24 दिन शुक्रदेव का संचरण कर्क राशि में हो रहा है, क्या प्रभाव रहेगा? मेष राशि वालों के लिए शुक्रदेव द्वितीय और सप्तमेश होकर चतुर्थ भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे।
चतुर्थ भाव में विराजमान शुक्रदेव अपनी सप्तम पूर्ण दृष्टि दसम भाव को देंगे। चतुर्थ भाव माता का है, सुख का है, भूमि और भवन का है और वाहन का विचार भी होता है। लेकिन चतुर्थ भाव में शुक्रदेव बहुत बली होते हैं, तो व्यवसाय के दृष्टिकोण चतुर्थ भाव में शुक्रदेव की उपस्थिति अनुकूल फलों का संकेत दे रही। शुक्रदेव के चतुर्थ भाव में संचरण मेष राशि के जातक सामाजिक रूप से सक्रिय होने की बजाय घर के लोगों के साथ समय बिताना पसंद करेंगे। आर्थिक रूप से देखें तो इस दौरान आपको व्यापार में अच्छा लाभ प्राप्त होगा और आप कैरियर को लेकर ऊंचाइयां प्राप्त करेंगे। कारोबार के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन होगा। घर के जरूरी चीजों और कामों में इस दौरान धन खर्च भी होगा। रियल एस्टेट के बिजनेस में लाभ होगा। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति का योग है। पारिवारिक दृष्टिकोण से शांतिपूर्ण समय गुजारने की अभिलाषा पूर्ण होगी और माता के साथ रिश्ते मजबूत होंगे। अपने परिवार और परिवार के लोगों को बेहतर ढंग से समझने में सफलता मिलेगी। आपके करीबी लोगों के साथ आपके रिश्ते मजबूत होंगे। शुक्रदेव का गोचर आपके निजी जीवन के लिए सबसे अधिक अनुकूल रहने वाला है। वे छात्र जो डिजाइनिंग में है, टेक्नोलॉजी में है या प्रबंधन के क्षेत्र में जुड़ी पढ़ाई कर रहे हैं, उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी और युवाओं के लिए कैरियर और कामकाज को लेकर उत्तम अवसर रहेंगे। लेकिन मेष राशि वालों को थोड़ा सा सावधान भी रहना पड़ेगा। चौथा घर, चौथे घर का कारक चंद्रदेव और चंद्रदेव मन के कारक। मन की चंचलता पर काबू रखना होगा। मन में विचारों की पवित्रता रखनी पड़ेगी, अन्यथा परेशानी आएगी। अनैतिक कार्यों से दूर रहना पड़ेगा। अनैतिक कार्यों की वजह से परेशानी, कष्ट, कलह की संभावना नजर आ रही। आप विवाहित हैं तो निजी संबंधों में पवित्रता बरतें। मर्यादा की डोर पकड़ रखे चौबीस, अन्यथा बदनामी का दाग भी लग सकता है। निजी संबंधों को लेकर थोड़ा सा सावधानी बहुत जरूरी। निजी संबंधों में दिमाग नहीं, दिल से काम नहीं करेंगे तो परेशानी आ जाएगी। क्या उपाय करें? ये 24 दिन शुक्रवार के दिन 9 साल की कम आयु की कन्याओं को सफेद वस्त्रों का भोजन, सफेद रंग का या सफेद मिठाई दे दीजिए, या दूध का दान दीजिए, या दही का दान दीजिए और ओम द्राम द्रीम द्राम शुक्राय नमः इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा आपके लिए। नमो नारायण। और बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के शुक्रदेव लग्नेश और षष्ठेश होकर कर्क राशि तीसरे भाव में संचरण करेंगे। तीसरा भाव में विराजमान शुक्रदेव की सप्तम दृष्टि नवम भाव है। तीसरा भाव छोटी मोटी यात्राएं हैं, संचार माध्यम है, कम्युनिकेशन स्केल है, भाई बहनों का प्रतिनिधित्व करता है। साहस और पराक्रम इसी भाव में देखा जाता है। व्यवसाय के दृष्टिकोण शुक्रदेव का तीसरे भाव में संचरण कर्क राशि की गोचर करना शुभता का संकेत है। साहस में वृद्धि होगी, जो आप काम करेंगे उसमें आपकी प्रशंसा होगी। शुक्रदेव का यह संचरण कैरियर और कारोबार के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। कई कारोबारी फैसले इस दौरान आप आपके पक्ष में होंगे और अपने सभी फैसलों में आप समझदारी और धैर्य का परिचय देंगे। कार्य क्षेत्र में अपने दायित्वों के प्रति आप संवेदनशील और जिम्मेदार बनेंगे, क्योंकि शुक्रदेव कला का प्रतिनिधित्व करते हैं। यदि आप व्यवसाय कला से संबंधित है, फिल्म इंडस्ट्री में, पत्रकारिता में, टूरिज्म में है, ज्वेलरी का काम करते हैं, मीडिया से जुड़े हैं, तो आपको लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे। कार्य क्षेत्र का विस्तार का मौका मिलेगा, धन लाभ अच्छा होगा, कम परिश्रम से अधिक लाभ मिलेगा, मन प्रसन्न रहेगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से भी आपके लिए समय ठीक है।
प्रियजनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। छोटे भाई बहन और परिवार का सुख प्राप्त होगा। धर्म और अध्यात्म रुझान बढ़ेगा। परिवार से छोटे मोटे आयोजन घर का माहौल को परिवर्तन करने में कारगर साबित होंगे। घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकते हैं। यदि आप रचनात्मक क्षेत्र जुड़े हैं तो उसमें आपका रुझान बढ़ेगा और आर्थिक लाभ मिलेगा। नौकरी वालों के लिए अच्छे प्रस्ताव मिलेंगे आप। कैरियर और नौकरी को लेकर उत्तम अवसर अवसर है। कुल मिलाकर परिश्रम को भाग्य का साथ मिलेगा और ये आपके लिए सोने में सुहागा बनने वाला है। वृषभ राशि वाला क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सुबह सुबह भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में नौ मोगरे के पुष्प अर्पित करना उत्तम रहेगा। और ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस बीज मंत्र का जाप करें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। नमूना बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए शुक्रदेव द्वादश और पंचमी से दूसरे भाव में गोचर करेंगे। दूसरे भाव में विराजमान मंगलदेव की सप्तम दृष्टि अष्टम भाव पर रहेगी। कालपुरुष कुंड दूसरा भाव संचित धन है, वाणी है, कुटुंब है, शवाद है, बरकत है, बचत है। शुक्रदेव का यह संचरण आपको विदेशों से निवेश से मुनाफा मिलेगा। ये वे भाई बहन जो विदेशों में रहते हैं उनके लिए उत्तम समय रहेगा। आप मिथुन राशि के विद्यार्थी हैं, शुक्रदेव का यह गोचर आपके लिए अच्छे परिणामों का संकेत दे रहा है। शुक्रदेव के पंचम भाव में होने से विद्यार्थी और युवाओं को आने वाली एजुकेशन में, कैरियर में, खेल के मैदान की जो परेशानी है उससे मुक्ति मिलेगी। निजी रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, सकारात्मक सोच रहेगा। शादीशुदा लोगों को संतान पक्ष से खुशखबरी मिलेगी। हाँ, लेकिन स्वास्थ्य के मोर्चे पर सचेत रहना होगा। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। कारोबार के दृष्टिकोण से सावधानी अपेक्षित है। बुजुर्गों का, वरिष्ठ व्यक्तियों का, सहकर्मियों का तालमेल बहुत जरूरी है और पारिवारिक सदस्यों की सलाह से काम करेंगे तो अच्छा रहेगा, अन्यथा परेशानी है। कार्यक्षेत्र में अमर्यादित भाषा का प्रयोग आपकी छवि धूमिल कर सकता है, इस बात का ध्यान रखें। खर्चों पर काबू रखें, जोखिम के निवेश से अपने आप को दूर रखें। उपाय क्या है? ओम शिव शुक्राय नमः इस बीज मंत्र का जाप करते मां भगवती के श्री चरण में हर रोज लगातार 24 दिन नौ गुलाब के पुष्प अर्पित करना अच्छा रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वाले शुक्रदेव ग्यारहवीं और चतुर्थ चतुर्थेश होकर एकादशेश और चतुर्थेश होकर लगन भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। लगन भाव में विराजमान शुक्रदेव की सप्तम दृष्टि सप्तम भाव करेगी। काल कुंडली में पहला भाव आपका व्यक्तित्व है, आप स्वयं है, और सप्तम भाव जीवन साथी है, साझेदार है, व्यापार है। कर्क राशि वालों को 24 दिन तक पारिवारिक, वैवाहिक और निजी रिश्तों को लेकर विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी। शुक्रदेव सप्तम भाव को देख रहे हैं, जो विवाह का भाव है। संबंधों में पवित्रता बहुत जरूरी है। अष्टम भाव प्रभावित हो रहा है, पारिवारिक परेशानियां बढ़ेगी, विवाह संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। ससुराल पक्ष से कलह की प्रबल संभावना है। अनैतिक कार्यों, अनैतिक संबंधों की वजह से कानूनी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। मन की चंचलता, मन की विलासिता की ओर भटकाव, माया की ओर भटकाव परेशानियों का प्रबल संकेत दे रहे। शुक्रदेव का इस समय सावधानी का संकेत है। संचरण आपके लिए लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें?
हर शुक्रवार को श्रद्धानुसार दूध और चावल की खीर बनाए और नौ वर्ष की कम आयु की कन्याओं को भोजन में खिलाना उत्तम रहेगा। और त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्। हर रोज भगवान शिव के शिवलिंग में जल अर्पित करने के बाद अपने पूजा में शुद्ध देसी घी का दीपक जल मृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि में शुक्रदेव दसवें और तृतीयेश होकर द्वादश भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। द्वादश भाव विराजमान शुक्रदेव की सप्तम दृष्टि छठे भाव पर रहेगी। ज्योतिष में बारहवां भाव व्यय का भाव है, विदेशों से लाभ है। शुक्रदेव जहां विराजमान है उस हिसाब से आपको लाभ देंगे, आत्मविश्वास में वृद्धि करेंगे, मनोबल अच्छा रहेगा। खाने पीने की व्यवस्था से होटल है, रेस्टोरेंट है, वेजिटेबल है, फूड है और कॉस्मेटिक है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, इस व्यवसाय में जहां एक और सफलता देंगे। दूसरी ओर जनसंपर्क, लोक-, लोकप्रियता और प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। पूर्व के सभी अधूरे कार्य समय पर पूरा करने का मौका मिलेगा। आपकी महत्वाकांक्षा में वृद्धि होगी, जिससे आपका पूरा ध्यान आपके लक्ष्य पर पूरा करने की ओर हो रहेगा। शुक्रदेव की जो दृष्टि है वो साझेदारी कार्य में आगे बढ़ने का अच्छा अवसर देगी, जिससे कि घर योगायोग है। आपका दृष्टिकोण पहले से ज़्यादा ज़्यादा आशावादी रहेगा। आपका जिंदा दिल व्यवहार परिवार के सभी लोगों को एकजुट बनाने में सहयोगी साबित होगा। आपका जो लिविंग स्टाइल है उसका स्तर अच्छा होगा। जीवन साथी के साथ अनुकूलता बढ़ेगी, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। व्यवसाय के दृष्टिकोण से जिस तरह की घर योगायोग है, लाभ, सफलता और मानसिक क्षमता में वृद्धि का संकेत है। कार्य साहित्य में आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापार विस्तार के लिए अवसरों की अच्छी प्राप्ति होगी। कारोबार में आसान को लाभ भी मिलेगा। धन लाभ के एक से अधिक साधन उपलब्ध होंगे। जो जिस तरह के घर योगायोग है, आर्थिक लाभ बढ़ेगा, लेकिन शत्रु राशि में शुक्रदेव का संचरण खर्चे भी बढ़ाएगा। वहां संतुलित होना बहुत जरूरी है। पारिवारिक संबंधों को लेकर समस्या का संकेत दे रहा है, वहां सावधानी बरतना बहुत जरूरी है। प्रियजनों से विवाद नहीं हो, उसमें लापरवाही नहीं करें। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा ध्यान रखें। अपनी कार्यशैली और अपने व्यवहार, अपना दृष्टिकोण सकारात्मक रखें। खराब दिनचर्या आपको मुसीबत में डाल सकती है। बारहवां भाव निजी बेड है, जीवन साथी का भार, मन की चंचलता, जीवन साथी के साथ तलाक तक का संकेत दे रही, इसलिए पवित्रता बहुत जरूरी है। लेकिन आर्थिक मामले में कहीं ना कहीं से विदेशों से लाभ के संकेत में नजर, और जो भाई बहन विदेशों में रह रहे हैं उनके लिए तो उत्तम अवसर देंगे शुक्रदेव। यहाँ विदेशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों में कार्यरत भाई बहनों के लिए अच्छा लाभ मिलेगा और सिंह राशि के जातकों को विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है। लंबी दूरी की कारोबारी यात्राओं से लाभ मिलेगा और कारोबार में किए गए प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। नए कारोबारी संबंध भी बन सक-, बन सकते हैं, लेकिन खर्चों पर अंकुश रखें। क्या करें? हर रोज सुबह और शाम सूर्य उदय से पूर्व सूर्यास्त के बाद अपने घर में गूगल का धूप जलाएं। विष्णु सहस्त्र अष्टोत्तर नामावली का पास करना उत्तम रहेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या ओम ह्राम ह्रीम ह्राम स सूर्याय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वाले शुक्रदेव नवमेश और तृतीयेश होकर ग्यारहवें भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। सप्तम दृष्टि पंचम भाव को देखेंगे।
वैदिक ज्योतिष में ग्यारहवां भाव आय के स्थान को जाना जाता है। इस स्थान में बड़े भाई बहनों और लंबी दूरी की यात्राओं का योग भी, मित्र मंडल भी, सोशल सर्कल भी यही देखा जाता है। व्यवसाय के दृष्टिकोण इस समय आपको कार्य में अपनी क्षमता और सामर्थ्य दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। आय में लगातार वृद्धि होगी और अन्य तरीकों से भी धन लाभ होगा। पिछले कई समय से रुके हुए कारोबारी योजनाओं को पूरा करने का मौका मिलेगा। सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा, वरिष्ठ अधिकारियों की सराहना प्राप्त होगी। शुक्रदेव का योग गोचर आपके लिए व्यवसायिक दृष्टिकोण से उत्तम है। एक समय में कई कार्यों को पूरा करने की क्षमता से आप परिपूर्ण रहेंगे। विभिन्न स्रोतों से धन और मुनाफा मिलेगा। शेयर मार्केट में यदि नॉलेज है तो अच्छा लाभ मिलेगा। व्यवसायिक यात्रा को पूरा पूरा लाभ मिलेगा। यात्राओं का परिणाम आर्थिक रूप से आपकी स्थिति मजबूत करने वाला होगा। सामाजिक और पारिवारिक शुक्रदेव का कर्क राशि में संचरण आपके लिए अनुकूलता का संकेत दे रहा है। सामाजिक और पारिवारिक सरोकार में वृद्धि होगी, सामाजिक मान सम्मान बढ़ेगा, अच्छा सामाजिक नेटवर्क का लाभ मिलेगा, नई दोस्तों के रूप में अच्छे लोग भी मिलेंगे। आप पारिवारिक जीवन में समय अच्छा व्यतीत होगा। जीवन साथी से अनुकूल क्षणों की प्राप्ति होगी। खेल जगत से जुड़े विद्यार्थियों और युवाओं के लिए समय अनुकूल है। प्रतिस्पर्धा में सफलता मिलेगी, पुरस्कार मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा। क्या उपाय करें? हर रोज लगातार चौबीस दिन सत अनाजा पक्षियों को डालना बड़ा शुभ रहेगा। यह उत्तम उपाय है। ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः, बुधदेव के बीज मंत्र का जाप करना भी अच्छा रहेगा। और ओम गंग गणपते नमः, इस बीज मंत्र का जाप भी रोज करेंगे तो आपके लिए कष्ट कम होंगे। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि और शुक्रदेव अष्टमेश और लग्नेश होकर दसम भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। दसम भाव में विराजमान शुक्रदेव अपनी सप्तम दृष्टि चतुर्थ भाव को देखेंगे। ज्योतिष से दसवां सबसे शुभ केंद्र का दर्जा प्राप्त है। दसम भाव को कर्म स्थान भी माना गया है। ये आजीविका का भी है। सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी जुड़े जातकों को लाभ मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में जो लोग काम करें उन्हें सफलता मिलेगी। नौकरी में पदोन्नति और इंक्रीमेंट की प्राप्ति होगी। यदि आप कॉस्मेटिक, जमीन जायदाद, फूड, होटल या रेस्टोरेंट या ज्वेलरी के बिजनेस में है तो समय अनुकूल है। कारोबार के समय आपके लिए अच्छा रहेगा। परिश्रम का संकेत है लेकिन सफलता मिलेगी। भागदौड़ है लेकिन लाभ मिलेगा। शुक्र के इस शुक्रदेव के इस संचरण से आप कारोबार के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा व्यस्त रहेंगे, बहुत अधिक मेहनत करेंगे, परंतु मेहनत, भागदौड़ और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से लाभ मिलेगा। पारिवारिक सदस्य हर क्षण आपके साथ खड़े रहेंगे, परंतु निजी स्वार्थ और अपने विचार अपनों पर लाद देने का प्रयास मत करें। परिवार के लोगों के साथ इस विचारधारा के कारण तनाव की स्थिति हो सकती है, इसमें आपको परिवर्तन करना पड़ेगा और ये बहुत जरूरी, अन्यथा लाभ हानि में परिवर्तित हो सकता है। जीवन साथी के साथ अहंकार को काबू रखना पड़ेगा। जीवन साथी को दिल से जिससे निभाना है, अहंकार के साथ नहीं। ये आपको सजेशन है। किसी तरह की गहमा गहमी में न उलझे, अपने काम से काम रखें, समझौतावादी नीति अपनाएं, स्वास्थ्य पर ध्यान दे और बुजुर्गों की सलाह का नजरअंदाज नहीं करें। क्या उपाय करें? हर रोज सुबह और शाम दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए उत्तम रहेगा। नमूने में बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले शुक्रदेव सप्तमेश और द्वादश होकर नवम भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। नवम भाव में विराजमान शुक्रदेव अपने सप्तम दशि तीसरे भाव को देखेंगे। काल पुरुष में काल पुरुष की कुंडली नवम भाव भाग्य स्थान है। नवम भाव धर्म है, आध्यात्मिकता है, उच्च शिक्षा है। जिस तरीके के योग आएगा आपका मनोबल चरम शिखा पर होगा। आसपास का अनुकूल वातावरण आपकी ऊर्जा में संचार करेगा। व्यवसाय में मनोनुकूल लाभदायक संबंध बनेंगे। व्यवसाय विस्तार का मौका मिलेगा, यात्राओं का मौका मिलेगा, कारोबारी लाभ प्राप्त करेंगे। कारोबारी जात को नए व्यवसाय या पार्टनर मिलने का संकेत नजर आ रहा है। शुभ फलों की प्राप्ति होगी। कारोबार संबंधित प्रत्येक क्षेत्र में किस्मत का साथ मिलेगा। व्यवसायिक दृष्टिकोण से वृश्चिक राशि वालों के लिए देश विदेशों से अच्छा संपत्ति मिलेगा और जो भाई बहन विदेशों में रह रहे हैं उनके लिए नौकरी, व्यवसाय, कामकाज, परिवार और समाज में एक उत्तम स्थिति रहेगी। पारिवारिक रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा और जीवन साथी के सहयोग से मानसिक संतुलन बना रहेगा। धार्मिक कार्य में दिलचस्पी बढ़ेगी। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टि समय आपका साथ देगा। परिवार के लोगों से स्नेह और पारिवारिक कार्य में योगदान अनुकूल बना रहेगा। स्वास्थ्य के लिए समय अनुकूल रहेगा। उच्च शिक्षा प्राप्त करे विद्यार्थी को विशेष सफलता मिलेगी और शिक्षण संस्थान में प्रवेश संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। क्या करें? भगवान शिव के मंदिर में लगातार प्रत्येक शुक्रवार को हीना का इत्र भेंट करें और वहीं बैठकर एक माला श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करें। हर रोज श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करने से कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमस्ते बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वाले शुक्रदेव षष्ठेश और एकादशेश होकर अष्टम भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। अष्टम भाव में विराजमान शुक्रदेव की सप्तम दशि धन भाव पर है। कालपुरुष की कुंडली में अष्टम स्थान बाधा है, कष्ट है, शत्रु है, विरासत है, ऑकल्ट साइंस है, रहस्य है, रिसर्च है, वसीयत भी वहीं देखी जाती है। कारोबार की दृष्टि समय परिश्रम का अनुकूल लाभ देगा। हालांकि शुक्रदेव का आपकी राशि से अष्टम स्थान में गोचर आपको कारोबारी तौर पर परिस्थितियों को अपने मेहनत के बल पर बेहतर बना सकने का अवसर देगा, लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। इस समय धैर्य और धर्म की डोर पकड़ रहना अच्छा रहेगा। आपके आसपास शत्रुओं का बोलबाला बना रहेगा जो आपको नीचा दिखाने का प्रयास करेंगे हर संभव। लेकिन अष्टम भाव में शुक्रदेव की उपस्थिति उपस्थिति आपको इस परेशानी से बचाएगी जरूर, लेकिन फिर भी शत्रुओं से सावधान रहे। कार्यक्षेत्र पर अपना प्रभुत्व नियंत्रण बना रहेगा। कारोबार के क्षेत्र में जुड़े जात को हर तरह से आर्थिक लेन देन में सावधानी बरतनी होगी। इस समय किसी को भी पैसा उधार देने से बचना चाहिए। उधार दिया धन डूब सकता है, इस बात का ध्यान रखें। लेकिन धन की बात करूं तो इस समय अकस्मात कहीं से धन लाभ के भी संकेत है। धनराशि को शुक्र देव के अष्टम भाव में संचरण का विशेष ख्याल रखना होगा। यदि अभी थोड़ा सा भी मन आपकी विलासित और भागा, अनैतिक संबंध में रुचि रखी तो ये शुक्रदेव का संचरण आपको मुसीबत में डाल सकता है, कहीं ना कहीं आपको चोट दे सकता है। ये चोट डंडे से, पुलिस से, धन से, दिल से, सब जगह से मिल सकती है। लापरवाही मत करिएगा। शत्रुजनित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। मन की चंचलता पर काबू रखें, अनैतिक संबंधों से बचें।
वरना परेशानियों की भूल भुलैया से बाहर आना आपकी बस की बात नहीं होगी। शुक्रदेव का ये गोचर आपको बनावटी दोस्तों और विरोधियों से बहुत सावधान रहने का संकेत दे रहे हैं। इस समय घर पर लोगों का दृष्टिकोण थोड़ा अलग होगा, जिसे आप आपस में सामंजस्य बिठाने में परेशानी महसूस करेंगे। परिवार में अकारण विरोध तनाव नुकसान देगा। अहम के टकराव से बचना बहुत जरूरी। आप स्वयं अपने और अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। अनावश्यक अवसाद तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। क्या उपाय करें? माँ भगवती दुर्गा का पूजन करें, भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें। लगातार 24 दिन 9 गुलाब के पुष्प माँ भगवती के चरणों में अर्पित करें। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विषय इस मंत्र का जाप करें। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वाले शुक्रदेव पंचमेश और दशमेश होकर सप्तम भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। सप्तम भाव जीवन साथी है, व्यापार है, साझेदार है। सप्तम भाव में विराजमान शुक्र सप्तम पूर्ण से लगन भाव को देखेंगे और लगन भाव आप स्वयं है। फिर चाहे जीवन का साझेदार हो, चाहे कारोबार का साझेदार हो, ये सब यहीं देखे जाते हैं। तो कारोबार के दृष्टिकोण से इस समय आपके लिए अनुकूलता का संकेत ले रहा है। कार्य में अनावश्यक बात बात परेशान से छुटकारा मिलेगा। यदि आप नौकरी में है, इस समय आपके लिए लाभदायी रहेगा और रोज रोजगार के साधनों में स्थिरता आएगी। आय के नए स्रोतों की प्राप्ति होगी। नए प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका मिलेगा और व्यवसाय विस्तार का मौका मिलेगा। व्यवसाय नौकरी में सुखद अनुभव होगा। आपको अपने साथियों के साथ अधिकारी वर्ग का भी अच्छा सहयोग प्राप्त होगा। साझेदारी अच्छे संबंधों का लाभ मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टि समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है। पारिवारिक सदस्य सहयोग अनुकूल रहेगा, दाम्पत्य सुख में मधुरता आएगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग और सफलता हासिल होगी। निजी संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। अपने परिवार को समय देने का मौका मिलेगा। रिलेशनशिप मधुर अच्छे रहेंगे। अविवाहितों के लिए विवाह के बंधन में बंधने का योग है और विवाहित जातक सुखपूर्वक जीवन निर्वाह करेंगे। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए समय बहुत अच्छा है। कला, साहित्य, रचनात्मक क्षेत्र में मजबूती आएगी। आपकी रचनात्मक क्षमता की प्रशंसा होगी। आपकी ऊर्जा, आपकी ऊर्जा का सदुपयोग होगा। उत्तम फलों का संकेत दे रहे हैं। थोड़ा सा सावधानी भी है रिश्तों को लेकर। कोई हल्की सी चूक आपको परेशानी में डाल सकते हैं रिश्तों को। लालचवश, स्वार्थवश रिश्तों की गाड़ी पटरी से ना उतरे, इस पर आपको काम करना होगा, अन्यथा नुकसान होगा। अपनों की भावनाओं से खेलना आपको महंगा पड़ सकता है। अपने साथी के साथ किया गया धोखा आपके लिए मुसीबत पैदा करेगा। रिश्तों में सावधानी बरतें, दिखावे और शोशोबाजी से दूर रहे। शोशोबाजी आपकी परेशानी का संकेत है। हर शुक्रवार को शुक्र की होरा में श्रद्धानुसार दूध 9 वर्ष की कम आयु की कंजकों को देना बहुत अच्छा रहेगा। और हर रोज ओम ह्रीम सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस बीज मंत्र का एक माला सुबह एक माला शाम करना आपके लिए अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले शुक्रदेव चतुर्दश और नवमेश होकर षष्ठ भाव, छठे भाव कर्क राशि में गोचर करेंगे। छठा भाव में विराजमान शुक्रदेव अपनी सप्तम दृष्टि बारहवें भाव को देंगे। छठा भाव रोग है, ऋण है, रिपु है।
सेवा का भाव है, नौकरी का भाव है। व्यवसाय के दृष्टिकोण इस समय आप समय अंतराल में आपको कार्य व्यवसाय के प्रति सचेत रहना होगा। कारोबार के में चुनौतियां बढ़ने की संभावना है। उतार चढ़ाव का संकेत है। मेहनत नहीं किया तो मोटा नुकसान हो जाएगा। कठिन संघर्ष की स्थिति मन को विचलित कर सकती है, धैर्य रखें, लेकिन मेहनत और परिश्रम में कुछ नए अवसर आपके सामने जरूर आएंगे। आर्थिक पक्ष पर नजर डाली जाए तो इस दौरान आपको खर्चों में वृद्धि होगी। अनावश्यक खर्चे नजर आ रहे हैं। आप चाहते हैं धन का संचय हो तो बजट बनाकर चले। कार्यक्षेत्र में आपकी बढ़ती हुई परेशानियां मानसिक तनाव का कारण बनेगी। आपके स्वभाव में जिद्दीपना कार्यक्षेत्र में आपकी छवि खराब कर सकता है। कार, कारोबार को, कार्य को सुचारू गति से न चल पाने के कारण आपको अपने प्रतिद्वंदियों के बीच नीचा देखना पड़ सकता है। किसी भी प्रकार के वित्तीय लेन देन से बचना होगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टि में विवादों का समय है, इससे आप बिल्कुल दूर रहना बहुत जरूरी। तर्क वितर्क से बचे, विवादों से बच के रहे, छोटी छोटी बातों को तुल नहीं दें। घरेलू वातावरण में तलखी रह सकती है, सावधानी से काम करें। स्वास्थ्य के मोर्चे पर बिल्कुल लापरवाही नहीं करें, नुकसान हो सकता है, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। श्रद्धा अनुसार कच्चे चावल गरीब जरूरतमंद किसी निर्धन गरीब विधवा महिला को दान में देना उत्तम रहेगा। लगातार 24 दिन थोड़ा थोड़ा भी दे, लेकिन हर रोज चावल का दान दे, कच्चे चावल का। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वाले शुक्रदेव तीसरे और अष्टम भाव के स्वामी गुरु कर्क राशि में गोचर करेंगे। पंचम भाव कर्क राशि, पंचम भाव में विराजमान शुक्रदेव अपनी सप्तम पूर्ण से ग्यारह भाव को देखेंगे। पंचम भाव शिक्षा का भाव है, संतान का भाव है, प्रेम का भाव है, बुद्धि का भाव है, शेयर मार्केट का भाव। व्यवसाय के दृष्टिकोण से आपको अनुकूलता का संकेत नजर आ रहा है और युवा और विद्यार्थियों को लाभ और सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे। विभिन्न स्रोतों से धन मिल सकता है। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। मनोनुकूल स्थान और पदोन्नति का संकेत है। वरिष्ठ अधिकारी आपकी ओर आकर्षित होंगे। नौकरी में उच्च पद मिल सकता है, सराहना मिल सकती है। शेयर मार्केट में अनुभव है तो निवेश लाभ देगा। अपनी कलात्मक क्षमताओं को निखारने का समय मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक शुक्रदेव पंचम भाव में विराजमान है, अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी। घर परिवार में सुख और सौहार्द बना रहेगा। आपसी रिश्तों में मधुरता आएगी। मिलजुल कर पारिवारिक दायित्व निर्वाह करेंगे और पैतृक संपत्ति का लाभ मिलेगा। संतान पक्ष को लेकर प्रसन्नचित रहेंगे। संतान की ओर से अनुकूल समाचार की प्राप्ति होगी। युवा और विद्यार्थियों के लिए उत्तम समय है, लेकिन स्वास्थ्य के मोर्चे पर सावधानी का संकेत। खान पान में शुद्धता रखना पड़ेगा। भोजन और दैनिक दिनचर्या को नियमित रखना होगा। पंचम भाव प्रेम का भाव है। प्रेम के भाव में शुक्रदेव का संचरण इस बात का संकेत है कि मन भटकाव मुसीबत में डाल सकता है। साथी के साथ धोखा नुकसान देगा, इससे बचे। कानूनी समस्याओं से बचना बहुत जरूरी। वैवाहिक जीवन में तलाक तक की नौबत आ सकती है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? लगातार 24 दिन हर रोज सफेद चंदन से भगवान शिव पर लेप करें, हर रोज, या भगवान शिव को त्रिपुंड बनाए। वहीं बैठकर षडाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करना उत्तम रहेगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बारह के बारह राशियों का शुक्रदेव की कर्क राशि में संचरण का क्या प्रभाव पड़ेगा, ये विचार मैंने आपके सामने रखे। ये नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरे व्यक्तिगत विचार थे। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धि से रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।